नमस्कार एस्टो तक में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ एस्टोलोजर प्रवीन मिश्रा आज के उपाय में हम आपको बताएंगे कि यदि आपके जीवन में धन की कमी है पैसा आपके पास रुकता नहीं है पैसा आता है और चला जाता है आप बहुत कोशिस क करते हैं इसके बावजूद भी पैसा नहीं टिकता है आपके पास पैसे को ले करके परिशानी रहती है हमेशा जितना भी कमाओ लेकिन पैसा टिकता ही नहीं है चला जाता है तो आप क्या उपाय करें जिससे की पैसे की कमी दूर हो जाए तो देखिए सावन का महीना चल रह और आगे आने वाले समय में कभी आपको पैसों के लिए परिशान ना होना परें तो जो उपाय हम आपको बताने वाले हैं इसको आजमा करके देखिए बहुत सारे लोग यह उपाय कर चुके हैं वही उपाय हम आपको बताते हैं अपने इस कारक्रम में जो आज का उपाय कारक लेकिन इसका process समझ लीजे, उपाय को विद्विधान से करने से ही उसका सही result मिलता है क्या करना है आपको कि शुक्रवार के दिन, Friday के दिन जो है अपने घर में खीर बनानी है खीर जब आप बनाएंगे तो उसके लिए आप अच्छे quality के चावल ले लीजे कोशिस करिए कि वो चावल तूटे हुए ना हो, साबुद चावल मार्केट से लिए बढ़या quality के और गाय का दूद लेना है आपको, गाय का दूद आपको मिल जाएगा इसली तो गाय का दूद ले लीजे और क्या लेना है आपको, कि अच्छे quality के चावल और मिसरी चीनी की जगे जब आप खीर बनाएंगे उसमें मिसरी का प्रयोग करेंगे तो चावल, चीनी, मिसरी, चावल, मिसरी और दूद, गाय का दूद ये तिनों ले लिया और इसके बाद जो है आप इसनान ध्यान करके अपने किचन को बढ़या से साफ कर लीजे और इसके बाद एक शुद्ध पात्र में, एक पवित्र बरतन में जो बहुत अच्छा साफ आपका बरतन हो उसमें खीर बनाना है तो खीर बनाएंगे पूरे पवित्र मन से अच्छे से सोच के और खीर जब आप बनाएंगे तो ओम नम्ह शिवाय का जाप करती रहें और इसके बाद जब खीर बन जाए, तो उसको ढख करके रख दिजे ठंडी हो जाए फिर ले जाकर के शिव मंदिर में जाइए शुकरवार को बनाना है और शुकरवार के दिन ही शिव मंदिर में जाना है यदि आपके पास सुबह टाइम है, तो आप सुबह यह उपाय कर सकते हैं, यदि सुबह टाइम नहीं है, तो शाम को भी यह उपाय कर सकते हैं, तो आपने जो खीर बनाई है, उसको अच्छे साफ बरतन में ले लिजे, और फिर शुब मंदिर में जाएं, कोशिस ये करें कि जो आपने खीर बनाई है, उसमें दूद की मात्रा थोड़ा जादा रहे, यानि लिक्विड फार्म में रहे, बहुत गाड़ी खीर नहीं हो, तो लिक्विड फार्म में रहेगी, तो अच्छा रहेगा, तो खीर लिकर के जाएं, और भोले नाद का खीर से अविशेक करना ह तो यदि खीर पतली रहेगी, बहुत गाड़ी नहीं रहेगी, तो आपको अविशेक करने में कोई परिशानी नहीं होगी, तो खीर से भोले नाद का जब आप अविशेक करेंगे, तो बोलते हुए करेंगे, ओम नमा शिवाय, यह जो भोले नाद का मंत्र है, ओम नमा और इसके बाद क्या करना है कि बोले नाथ को जो खीर आप अविशेक के लिए इस्तिमाल करेंगे वह एक कटोरी से ज्यादा नहीं तो एक कटोरी खीर भोले नाथ को अर्पित करिए और बाकी जो खीर बची है तिन-चार कटोरी खीर एक्स्ट्रा बना के ले जाए और इसके बाद वहाँ प्रसाद के रूप में बांट दे ये उपाय करके देखिए आपके जीवन में धन को लेकर के जो परिशानी है वो दूर होगी धन आपके पास आने लएगा और कम से कम कोशिस करिए कि 11 शुक्रवार तक आप ये उपाय करें तो सावन से शुरू कर लिजे सावन का मोका चल रहा है और ये उपाय आप लगतार करते रहे हर शुक्रवार को तो आप देखेंगे आप महसूस करेंगे कि धिरे धिरे करके धन की कमी जो है आपके जीवन से दूर होने लगी है धन आपके पास रुखने लगा है पैसा आने लगा है तो ये उपाय करिए बहुत सारे लोगों ने किया है आपको भी फायदा हो आज के लिए मुझे दीजे अनुमती देखते रहे एस्टो तक नमस्कार